तो ISL Season 8 का मैच नंबर 22 हो चुका है खत्म। मैच हो रहा था Hyderabad FC versus Bengaluru FC और भाई क्या मैच था, कमाल का मैच था। हैदराबाद एफसी ने एकदम नीट एंड क्लीन परफॉर्मेंस दिया है। दूसरी तरफ बेंगलुरु एफसी ने भी भाई अपना दमखम लगा दिया था, लेकिन अंत में जाकर हैदराबाद एफसी के ही पक्ष में रिजल्ट आया है। उन्होंने इस मैच से तीन पॉइंट हासिल करके टॉप फोर में एंट्री कर लिया है। चलिए इस मैच के हम लोग रिव्यू कर लेते हैं। मैं आपको मैच स्टोरी बताऊंगा, मैच का स्टार्ट बताऊंगा, साथ साथ कौन सा खिलाड़ी ने अच्छा खेला है, ख़राब खेला है, वो भी हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो आपको अगर ये सब कुछ जानना है इस मैच से रिलेटेड तो इस वीडियो का अंत तक जरूर देखते रहना। तो सबसे पहले दोनों टीमों के अगर प्लेइंग इलेवन देखा जाए इस मैच के लिए तो भाई मैंने आपको जिस तरीके से प्रीव्यू वीडियो में बताया था उस तरीके का ही नज़र आया है, ज़्यादा कोई चेंजेस नज़र हमें नहीं दिखाई दिया है। तो सबसे पहले अगर हैदराबाद एफसी की बात किया जाए तो इनके तरफ से भाई लक्ष्मीकांत कट्टीमानी, चिंगलेनसना, वनन, आकाश मिश्रा, आशीष राय, जाओ विक्टर, निखिल पुजारी को भाई आज मौका मिला था, हितेश शर्मा नहीं था। उसके बाद शोभिक चक्रवर्ती का एंट्री हुआ था, रोहित धानू को मौका मिला था। उसके बाद सेविरियो भी भाई आज खेला था प्लेइंग इलेवन में और उनके साथ ओगबेचे मौजूद था। बेंगलुरु एफसी की अगर बात किया जाए तो यहाँ पर आपको गुरप्रीत सिंह संधू, नाउरेम, प्रतीक चौधरी, आलन कोस्टा, सिकरुनिया, जयस राणे, सुरेश, उसके बाद ब्रोनो, एडमोंड, उसके बाद क्लिटन सिल्वा और सुनील छेत्री नजर आया है। मैच के पहले मिनट से ही भाई दोनों टीमों का इंटेंट एकदम पूरी तरीके से साफ दिख रहा था, खास करके हैदराबाद एफसी का। हैदराबाद एफसी भाई एक जबरदस्त अटैक क्रिएट कर रहा था और हैदराबाद एफसी ने दो तीन मिनट के अंदर ही कुछ थ्रेटनिंग चांस बना दिया था, जिसके चलते भाई उनको सबसे पहला गोल मिल चुका है बार्थोलोमियो ओगबेचे के पैर से। आकाश मिश्रा ने उनको असिस्ट किया था और भाई क्या ज़बरदस्त फिनिश था यहाँ पर ओगबेचे का, शायद बॉक्स के ठीक बाहर से ही उन्होंने शॉट लगाया था और पहला गोल मिल गया यहाँ पर हैदराबाद एफसी को। और उसके बाद भाई मैच आगे बढ़ता गया। सेकंड हाफ में बहुत ही उम्दा तरीके से भाई यहाँ पर खेला है बेंगलुरु एफसी के खिलाफ हैदराबाद एफसी। बेंगलुरु एफसी का जो डिफेंस है भाई बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा था, वो कमबैक नहीं कर पा रहा था, बार बार चांस क्रिएट हो रहा था, एकदम थ्रेटनिंग चांस हम लोग कहेंगे हैदराबाद एफसी की तरफ से आ रहा था। ओगबेचे सेविरियो का जोड़ी भाई आज बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव साबित हुआ है। उसके बाद इस तरीके से भाई कुछ हमें चेंजेस देखने को मिला है पहले हाफ में ही बेंगलुरु एफसी की तरफ से। एडमुंड के जगह दानिश फारूक को 35 मिनट पर अंदर लिया गया था। हाँ भाई यहाँ पर चेंजेस की ज़रूरत है क्योंकि मिडफील्ड में भाई उतना दमखम नज़र नहीं आ रहा था बेंगलुरु एफसी के। शुरुआती मिनट से ही भाई वो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा था अपने मिडफील्ड में, जिसके चलते भाई एडमुंड को बाहर जाना पड़ा। उसके बाद पहला हाफ खत्म हुआ, पहले हाफ में और कोई गोल नहीं आया था। जैसे ही भाई सेकंड हाफ स्टार्ट हुआ है, कहीं ना कहीं मुझे लग रहा कि बेंगलुरु एफसी कमबैक करने की कोशिश किया था, कुछ हद तक भाई उन्होंने कमबैक भी कर लिया था क्योंकि उन्होंने भी कुछ चांसेस क्रिएट कर दिया था। लेकिन जो हैदराबाद एफसी का डिफेंस लाइन था भाई बहुत ही मजबूत था। चिंगलेनसाना, उसके बाद वन अन का जो जोड़ी था भाई बहुत ही उम्दा कर रहा था। इसके अलावा दो फुल बैक आशीष राय और आकाश मिश्रा, भाई क्या कमाल का परफॉर्मेंस दिया है ये दोनों खिलाड़ी ने आज इस मैच पे। दूसरी तरफ हैदराबाद एफसी भी भाई चांस क्रिएट किया था हाफ सेकेंड हाफ में, लेकिन उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं था। कुछ हद तक भाई उन्होंने क्रिएट किया था, लेकिन बेंगलुरु एफसी कुछ कमबैक यहाँ पर कर पाया था। हालांकि जो मिडफील्ड में प्रॉब्लम चल रहा था बेंगलुरु एफसी का, उतना ज़्यादा यहाँ पर सॉल्व नहीं हुआ है, लेकिन थोड़ा बहुत भाई वो काम कर रहा था सेकेंड हाफ में। पहले हाफ पे तो भाई हमें नज़र ही नहीं आया था। बहुत सारा भाई चांस यहाँ पर हैदराबाद एफसी को भी मिला है सेकंड हाफ में, लेकिन वो भाई चांसेस को भुना नहीं पाया है। अपॉर्चुनिटी बहुत सारा आया है। उसके बाद कुछ सब्स्टिट्यूशन भी हमें देखने को मिला है। जबियर सिबरियो के जगह भाई जुएल चीनीज को लिया गया, तो उसके बाद रोहित धनु के जगह अंकित यादव भी आया था। बेंगलुरु एफसी की तरफ से आशिक करुणियन बाहर गया, तो उसके बाद पराग आया था। उसके बाद फिर कुछ चांस क्रिएट होते हुए हमें दिखाई दिया, लेकिन कोई गोल नहीं आया था। और जो रेगुलेशन टाइम होता है भाई, उसके ठीक तीन मिनट पहले हैदराबाद एफसी ने और कुछ चेंजेस यहाँ पर हमें दिखाया है। निखिल पुजारी के जगह यहाँ पर एरन डी सिल्वा को अंदर किया गया, तो उसके बाद वन के जगह एडू गार्सिया आया था और सोभिक चक्रवर्ती के जगह साहिल तोहरा आया था। लेकिन भाई और कुछ ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ा है इस मैच पे। सुरेश के जगह शिवा शक्ति को भी भाई यहाँ पर भेजा था बेंगलुरु एफसी, लेकिन इफेक्ट नहीं पड़ा। अंत में जाकर हमें सिर्फ एक जीरो स्कोर लाइन पर ही इस मैच को ख़त्म हुए देखना पड़ा। और भाई मैच बहुत ज़्यादा टाइट था, बहुत ही ज़्यादा टाइट था, बहुत ही ज़्यादा टफ फाइट दिया है दोनों ही टीम। पहले हाफ में कहीं ना कहीं हैदराबाद एफसी भारी था, दूसरी तरफ सेकंड हाफ में भी बेंगलुरु एफसी ने अच्छा टक्कर का मुकाबला दिया था हैदराबाद एफसी को भी। लेकिन हैदराबाद एफसी भी भाई उतना सुदृढ़ से अपना डिफेंसिव लाइन को मेंटेन किया है और कोई गोल कॉन्सीड नहीं किया है। उनके नाम एक क्लीन शीट और साथ साथ तीन पॉइंट। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम स्टैट देखेंगे तो स्टैट भी भाई आपको यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी नज़र आ रहा है। एट्टी फोर्टी एट परसेंट यहाँ पर हैदराबाद एफसी का पास पोजीशन था, उसके बाद फिफ्टी टू परसेंट था बेंगलुरु एफसी का। अगर पासेस की बात किया जाए, पासिंग एक्यूरेसी की बात किया जाए तो वो भी भाई लगभग सेम टू सेम है। सिर्फ एक गोल यहाँ पर इस मैच पे डिफरेंस बना था। ऑफसाइड ट्रैप में भाई चार बार फंस चुका था यहाँ पर हैदराबाद एफसी, तीन दफ़ा फंसा था बेंगलुरु एफसी, बार बार भाई ऑफसाइड ट्रैक में फंसा रहा था दोनों ही टीम एक दूसरे को। उसके बाद शॉट ऑन टारगेट तीन था बेंगलुरु एफसी का, दो था यहाँ पर हैदराबाद एफसी का। Shot off target Hyderabad FC का सात था, तीन था बेंगलुरु एफसी का। नंबर ऑफ पासेस लगभग इक्वल आप लोग कह सकते हो, तीन सौ चौदह, तीन सौ अठहत्तर, उसके बाद पाँच सौ चार, पाँच सौ चौवालीस टचेस बेंगलुरु एफसी की तरफ से। फाउल भी आप लोग देख सकते हो, इंटरसेप्शन भी भाई कुछ इधर उधर ही, कुछ ज़्यादा यहाँ पर आपको फ़र्क नहीं नज़र आ रहा है। लगभग फिफ्टी फिफ्टी आप लोग कह सकते हो। दोनों ही टीम ने इस मैच पे अच्छा परफॉर्मेंस किया, सिर्फ एक गोल के चलते ही भाई यहाँ पर रिजल्ट हैदराबाद एफसी की तरफ गया है। तीन पॉइंट उन्होंने हासिल किया है। बेंगलुरु एफसी का भी भाई हार्ड लक है, क्योंकि वो भाई खेल रहा है, अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है अच्छा, लेकिन जीत उनके नाम नहीं आ रहा है। तो हम लोग उम्मीद करेंगे कि नेक्स्ट कुछ मैचों में वो अच्छा करे, अच्छा खेले। एक भी मैच भी भाई उनको क्लीन शीट नहीं मिल रहा है। लास्ट लगभग लास्ट आठ मैचों में इनको क्लीन शीट नहीं मिला है। मैं यहाँ पर अंदाजा लगाकर बता रहा हूँ, अभी मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन भाई लगातार उनको गोल कॉन्सीड कर, करना पड़ रहा है और क्लीन शीट उनके नाम नहीं आ रहे, तो कहीं ना कहीं डिफेंसिवली लैक्स चल रहा है। इनका बैक लाइन भाई अभी भी स्टेबल नहीं है। दूसरी तरफ हैदराबाद एफसी ने बहुत ही अच्छी तरीके से अपने बैक लाइन को स्टेबल कर लिया, आप लोग देख सकते हो। चिंगलेनसाना सिंह, उसके बाद वनान, आकाश मिश्रा और आशीष राय, ये चार खिलाड़ी भाई बहुत ही ज़्यादा फिट नज़र आ रहा है हैदराबाद एफसी के बैक लाइन पर। और इसके बाद चलिए इस मैच के कुछ इंपॉर्टेंट खिलाड़ी के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं।
तो हैदराबाद एफसी की तरफ से अगर मैं बात करूँ तो भाई लक्ष्मीकांत कट्टीमानी उनका जो गोलकीपर है वो भाई बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया है। मुझे तो भाई एक मोमेंट याद आ रहा है, सिर्फ कुछ ही सेकंड बचा हुआ था इस मैच का, वहाँ पर भाई बहुत अच्छा उन्होंने सेव लगाया था, नहीं तो यहाँ पर भाई इक्वलाइज आ जाता और मैच ड्रॉ हो जाता। सिर्फ कुछ ही सेकंड का भाई मैच बाचा था और यहाँ पर अच्छा सेव उन्होंने लगाया था। बाकी मैच में भी भाई उन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया है, उनका काम अच्छा था भाई उनके डिफेंस लाइन का, क्योंकि डिफेंस लाइन में आकाश मिश्रा, आशीष राय, चिंगलेनसाना वानन, ये चारों खिलाड़ी ने कमाल का परफॉर्मेंस किया है। उसके बाद मिडफील्ड में भाई शौविक चक्रवर्ती ने आज बहुत ही उम्दा खेला है, जाओ विक्टर, निखिल पुजारी ने भी भाई अच्छा करके दिखाया है। उसके बाद फॉरवर्ड में सेवरियो और बार्थोलोम्यू ओगबेचे का जो जोड़ी था भाई वो भी बहुत ही अच्छा था इस मैच पे। रोहित धानू भी अच्छा खेला था, उनको भी प्लेइंग इलेवन में शामिल किया था, तो इस खिलाड़ी का भी भाई बहुत ही अच्छा आज खेल देखने को हमें मिला है। यंग टैलेंटेड खिलाड़ी है भाई और धीरे धीरे इन सभी को मौका मिल रहा है, गेम टाइम मिल रहा है, जो कि इंडियन Football के लिए भाई सबसे ज़्यादा अच्छा है। दूसरी तरफ बेंगलुरु एफसी का अगर मैं बात करूँ तो भाई बेंगलुरु एफसी का टीम का मोरल बहुत ही ज़्यादा डाउन है। गुरप्रीत सिंह संधू भाई वो कुछ भी नहीं कर सकते हैं अगर उनके पास सपोर्ट नहीं आता है उनके बैक लाइन का। प्रतीक चौधरी, एलन कोस्टा, नाउरेम, उसके बाद आशिक करनी, ये सभी खिलाड़ी भाई बहुत ही ज़्यादा इस मैच पे गलती किया है और बहुत ही ज़्यादा लैक करा है। मोरल पूरी तरीके से इस टीम का डाउन है। आप लोग आज सुनील छेत्री के मुंह पर वो देख सकते हो, उनके एक्सपीरियंस से आपको पता लग जाएगा कि किस तरीके के हाल से गुजर रहा है अभी इस वक्त बेंगलुरु एफसी। मिडफील्ड में भाई ब्रूनो बहुत ही अच्छा आज खेला था, लेकिन आ, उनका इस योगदान से भाई कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा है इस टीम को। जयस राणे, उसके बाद दानिश फारूक, ऐसे भी खिलाड़ी ने भी अच्छा करके दिखाया। सुरेश वांगजम खेल तो सभी रहा है, लेकिन भाई रिजल्ट इनके पास नहीं आ रहा है। क्लिंटन सिल्वा भी भाई आज अच्छा खेला था। सुनील छेत्री कहीं ना कहीं आज नज़र नहीं आया है। अब लोग एक्सपेक्ट कर रहे हो कि भाई सुनील छेत्री किसी न किसी तरीके से दो गोल लगा दे तो ऑल टाइम ISL का टॉप गोल स्कोरर बन जाएगा, कोरा के ऊपर चला जाएगा। अगर एक गोल कर देता है तो भाई वो कोरो के समान हो जाएगा और एक दो गोलों कर देता है तो भाई यहाँ पर कोरो को ओवरटेक कर जाएगा। लेकिन भाई टोटल चार मैच हो चुका है बेंगलुरु एफसी का, चार या पाँच मैच, लेकिन सुनील छेत्री की तरफ से एक भी गोल नहीं आया। बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस चल रहा है पूरा टीम का ही। चलिए देखते हैं कि नेक्स्ट अब कौन से मैच पर बेंगलुरु एफसी कमबैक करता है। लेकिन भाई कमबैक वो जरूर करेगा क्योंकि टीम अच्छा है, सिर्फ मोरल डाउन है, उनको और भी ज़्यादा कॉन्फिडेंस से खेलना पड़ेगा नेक्स्ट कुछ मैचों पे, तो भाई उनके पक्ष में रिजल्ट आ सकता है। आप लोग भी अपना राय शेयर करना जरूर बेंगलुरु एफसी के ऊपर, हैदराबाद एफसी के ऊपर, खास करके इस मैच के ऊपर। फिलहाल के लिए वीडियो कहीं पर एंड कर रहा हूं। आपको बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।